बाल वैज्ञानिकों, अब तक हम जान चुके हैं कि धरती पर अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग जीव जंतु रहते हैं। सूखे व गर्म डेजर्ट यानी मरुस्थल में रेगिस्तान का जहाज ऊंट, शिप ऑफ डेजर्ट camle, तो गहरे समुद्र में जल की रानी मछली रहती है। हम ये भी जान चुके हैं कि सजीवों की विशेष संरचनाएं जो उन्हें उनके परिवेश में रहने योग्य बनाती हैं, अनुकूलन कहलाती हैं। The specific features that help in living in the surroundings is called adaptation. दोनों ही जीव अलग-अलग स्थानों के लिए अडेप्टेड हैं। आज हम विभिन्न आवासों के बारे में जानेंगे। Today we will learn about different habitats. The place where organisms live is called habitat. किसी जीव का वह स्थान जिसमें वह रहता है उसका आवास कहलाता है। Habitat means a dwelling place, a home. आवास का अर्थ है वह स्थान यानी एक घर। The habitat provides food, water, air, shelter and other needs to the organisms. आवास हमें भोजन, जल, वायु, रहने के लिए स्थान व अन्य दूसरी जरूरी वस्तुएं उपलब्ध करवाता है। Several kinds of plants and animals live in the same habitat. विभिन्न प्रकार के पौधे व जीव जंतु एक ही आवास में रह सकते हैं।
स्थलीय आवास। स्थल पर पाए जाने वाले पौधों व जंतुओं के घर को स्थलीय आवास कहते हैं। The plants and animals that live on land are said to live in terrestrial habitats.
Some examples of teristrial habitats are स्थलीय आवास के कुछ उदाहरण हैं फॉरेस्ट्स, वन, ग्रासलैंड्स, घास के मैदान, डेजर्ट्स, मरुस्थल, कोस्टल एंड माउंटेन रीजन्स, तटीय व पर्वतीय क्षेत्र। On the other hand, the habitats of plants and animals that live in water are called aquatic habitats. उन पौधों व जीव जंतुओं का आवास जो जल में रहते हैं जलीय आवास कहलाता है। लेक्स, झील, रिवर्स, नदियाँ।
ओसीन्स, समुद्र, इसके अलावा जलाशय, दलदल are some examples of aquatic habitats. ये जलीय आवास के उदाहरण हैं। वैसे पूरी दुनिया में पाए जाने वाले वनों, घास के मैदानों, मरुस्थलों व समुद्रों में बहुत भिन्नताएँ भी होती हैं। ऐसा नहीं होता कि हर जगह का आवास एक जैसा ही होता है। The organisms, both plants and animals living in a habitat are its biotic components. बच्चों, किसी आवास में पाए जाने वाले सभी जीव जैसे पौधे या जंतु उसके जैव घटक कहलाते हैं। The non-living things such as rocks, soil, air and water in the habitat constitute its abiotic components. चट्टान, मिट्टी, जल व वायु जैसी निर्जीव वस्तुएँ आवास के अजैव घटक हैं। Sunlight and heat are also abiotic components. सूर्य का प्रकाश व ऊष्मा भी परिवेश के अजैव घटक हैं।
प्यारे बच्चों, एक एक्टिविटी के माध्यम से हम अनुकूलन adaptation को समझने का प्रयास करते हैं। मूंग के कुछ सूखे बीज लें। इन बीजों में से एक हिस्से का ढेर बनाकर रख लें और एक हिस्से को पानी में भीगने के लिए एक दिन तक रख दें। भीगे हुए मूंग को भी चार हिस्सों में बांट दें। एक हिस्से को तीन से चार दिन के लिए पूरी तरह पानी में डुबोकर रख दें। सूखे हुए बीजों तथा पानी में डूबे हुए बीजों को बिल्कुल भी ना हिलाएँ। भीगे बीजों में से एक भाग को धूप वाले कमरे में और एक भाग को बिल्कुल अंधेरे, जैसे अलमारी या जहाँ बिल्कुल अंधेरा हो वहाँ रख दें। एक भाग को बिल्कुल ठंडी जगह जैसे रेफ्रिजरेटर में रख दें और इन भागों को नम बनाए रखें। कुछ दिन बाद आप क्या देखते हैं? जो भाग बिल्कुल सूखे हैं उनमें जरा सा भी अंकुरण नहीं हुआ है।
जो बिल्कुल पानी में डूबे हुए हैं उनमें बिल्कुल थोड़ा सा अंकुरण हुआ है।
यही स्थिति बिल्कुल अंधेरी अलमारी से निकाले हुए बीजों के साथ भी है, वहाँ भी अंकुरण थोड़ा सा हुआ है।
फ्रिज के ठंडे वातावरण में भी अंकुरण में कमी दर्ज की गई है। और जिस भाग को वायु, जल, प्रकाश और ऊष्मा सभी अजैव घटक बराबर मात्रा में मिले हैं, उसमें सबसे ज़्यादा अंकुरण हुआ है। तो बच्चों, इस एक्टिविटी को करने के बाद हमने ये पाया कि वायु, जल, प्रकाश तथा ऊष्मा जैसे अजैव घटक सजीवों के लिए अति आवश्यक हैं। फिर भी बहुत ठंडे या बहुत गर्म स्थानों पर भी जीवन पनपता है। यही है अनुकूलन, adaptation, अर्थात जीव अपने आप को समय, परिस्थितियों व हालात के अनुसार ढाल लेते हैं और अनुकूलन adaptation एक लंबी प्रक्रिया है।
Abiotic factors like air, water, light and heat are very important for the growth of plants. In other words, we can say that abiotic factors are important for all living organisms. We find that organisms exist in very cold as well as in very hot climates also. Children, adaptation is the method by which organisms get well adjusted to the climate. Students, adaptation does not take place in a short time. छात्रों, अनुकूलन थोड़े से समय में नहीं होता because abiotic factors of a region change very slowly, क्योंकि अजैव घटक बहुत धीरे धीरे बदलते हैं, जैसे हवा, पानी, सूर्य का प्रकाश, ऊष्मा, ये धीरे धीरे चेंज होते हैं। Those organisms which cannot adapt to these changes die and only adapted one survive. जो जंतु इन परिवर्तनों के अनुसार खुद को नहीं ढाल पाते हैं वे मर जाते हैं और केवल अनुकूलन वाले जीव ही जीवित रहते हैं। Next we will make a journey through different habitats. आगे हम विभिन्न आवासों की यात्रा करेंगे।